आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 404 error page की। 404 error page क्या होता है, हम इसको कैसे अप्लाई करते हैं और आखिर ये SEO की जब भी हम बात करते हैं तो इतना ज़रूरी क्यों होता है, तो ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करने वाले हैं आज की इस एक वीडियो में। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। Hello everyone, I Harmeet welcome you all on WsCube Tech channel. So जैसे मैंने बताया आज बात हो रही है 404 error page की। तो सबसे पहले समझते हैं कि आखिर 404 error page होता क्या है। तो देखिए बेसिकली ये एक रिस्पॉन्स है इस बात का कि ब्राउजर है, यानी जिससे आप ब्राउजिंग कर रहे हैं, जिससे आप कोई भी पेज सर्च कर रहे हैं, कि वो ब्राउजर सर्वर से तो कनेक्ट हो गया है, लेकिन एग्जैक्टली जो पेज हमारा यूजर ढूँढने की कोशिश कर रहा है वो पेज नहीं मिला है। तो बेसिकली आप कह सकते हैं एक मिसिंग पेज का रिस्पॉन्स क्या है, 404 error page. अब देखिए हर website पर आपको 404 error page नहीं मिलेगा, लेकिन इसे ही आपको लगाना है अपनी website में, जिससे कभी भी ऐसा हो कि आपका यूजर या आपकी ऑडियंस, ऐसा पर्सन जो आपकी website तक विजिट करना चाहता है, वो अगर आपकी website का गलत भी यूआरएल टाइप करे तो भी वो लैंड करे 404 error page पर, जो कि पेज किसका है, आप ही की website का, जिससे हमारी जो ऑडियंस है वो डाइवर्ट ना हो जाए। क्योंकि देखिए अगर मान लीजिए किसी ने गलत स्पेलिंग टाइप की है आपके किसी यूआरएल की, जो कि पहले या तो एग्जिस्ट करता था या फिर स्पेलिंग गलत हो गई है, तो उस वजह से उसको दिखाई देगा कि पेज नॉट फाउंड। लेकिन अगर हमारी website पर 404 page एडेड है तो वो पर्सन लैंड करेगा डायरेक्ट उस पेज पर। एग्जाम्पल देख लेते हैं पहले। जैसे WsCube Tech का ये एक पेज है, ठीक है, और मैं एज एन ऑडियंस इस पेज पर पहुंचना चाहती हूँ। इस पेज का करेक्ट यूआरएल क्या है, W W dot W S cube tech dot com P H P hyphen training hyphen certification hyphen course hyphen Jodhpur dot H M. ये तो सर्वर के थ्रू आया है। तो अब मैं इसका जो यूआरएल है ना, मान लीजिए जैसे मुझे पता था कि पहले इनका जो यूआरएल था वो कुछ इस तरीके से था कि W S cube tech dot com slash P H P training ये था। अब जैसे ही वो यूजर इस पेज को ट्राई करेगा, इस पेज को वो ओपन करेगा, तो उसे ये पेज तो मिलेगा ही नहीं, क्योंकि ये पेज तो अवेलेबल ही नहीं है हमारे पास। हमारे पास तो कौन सा पेज अवेलेबल है जिसका यूआरएल है W S cube tech dot com slash P H P training development in Jodhpur, ठीक है। लेकिन अब देखिए मान लीजिए अगर ये पेज नहीं है अवेलेबल तो उसे ब्लैंक स्लाइड आ जाएगी और वहां पर लिखा होगा पेज नॉट फाउंड। लेकिन ये है हमारा 404 error page, जिसमें हमारी website का हेडर, हमारी website का फुटर, सारी चीजें आ रही हैं, सिर्फ जो पेज है ना वो अवेलेबल नहीं है। तो अब इससे क्या होगा, मेरी जो ऑडियंस है, अगर मैं इस website पर जाती हूँ कि अरे ये पेज तो अवेलेबल ही नहीं है, तो इंस्टेड गोइंग बैक मैं यहाँ से देख सकती हूँ कि कौन सा पेज मुझे चाहिए, कि अच्छा मुझे पीएचपी ट्रेनिंग चाहिए था, तो ये देखिए यहाँ से मैं पीएचपी ट्रेनिंग वाले पेज पर जा सकती हूँ, ठीक है। तो इससे पहला एडवांटेज जो 404 error page लगाने का होता है वो ये होता है कि हमारी ऑडियंस डाइवर्ट नहीं होती। जैसे मैं कुछ website ढूंढने की कोशिश करती हूँ जहां पर 404 error page नहीं लगा हुआ है, तो ऐसे में क्या प्रॉब्लम आती है वो भी आपको पता चल जाएगी। जैसे कि एग्जांपल ले रही हूँ, जैसे ये एक पेज है, ठीक है, इसके अगर मैं किसी के फॉर एग्जांपल जैसे ये वाले मैं पेज पर जाती हूँ तो यहाँ पर इस तरह से कुछ ये लिंक आ जाएगा। लेकिन अगर मान लीजिए ये मैंने यहाँ पर इसको कुछ एक्स वाई जेड कुछ भी मैंने यहाँ पर यूआरएल लिखा, मतलब गलत मैं पेज पर जाने की कोशिश कर रही हूँ, तो मैंने इसको जैसे ही मैं एंटर प्रेस करूँगी आप देखोगे ये देखिए इस तरह से ब्लैंक पेज आ जाएगा और लिखा होगा नॉट फाउंड। अब देखिए फॉर एग्जाम्पल ये एक वेबसाइट है बुटीक डॉट कॉम, इसके मुझे एक पर्टिकुलर पे, पेज पर जाना है। जैसे मैं कहती हूँ कि विमेन विमेन क्लोथिंग वाले मुझे पेज पर जाना है, मुझे पता है ये पहले पेज एग्जिस्ट करता था या फिर नहीं भी करता, तो मैंने ये टाइप किया। अब देखिए मुझे क्या मिला, पेज नॉट फाउंड, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो पेज है ये पूरा ब्लैंक है, क्या मैं इससे डाइवर्ट हो सकती हूँ? और 100% चांसेस यही है कि मैं बैक जाऊँगी, मुझे इस वेबसाइट पर ये पेज नहीं मिला तो ऑब्वियसली हमारी जो ऑडियंस है वो डाइवर्ट होगी। लेकिन यही मैं अगर WsCube Tech का एग्जांपल लेती हूँ, अगर मैं एक्स वाई जेड कोई भी यहाँ पर पेज टाइप करने की कोशिश करती हूँ कि मुझे ये पेज इस वेबसाइट में चाहिए, तो यहाँ पर मुझे वो पेज नहीं मिलेगा। ऑब्वियसली बात है क्योंकि पेज है ही नहीं, एग्जिस्ट ही नहीं करता। तो मिसिंग आउट पेज का मुझे क्या रिस्पॉन्स मिला, मुझे एक ब्लैंक स्लाइड पर पेज नॉट फाउंड नहीं मिला, मुझे क्या मिला, एक इस तरह से एक 404 error page मिला जिसपे लिखा हुआ है oops the page you are looking is not here, back to home. तो देखिए बैक टू होम का भी बटन है, इस पर मैं क्लिक करूँगी तो होम पेज पर आ जाऊँगी। उसके अलावा अगर मैं होम पेज पर भी नहीं आती तो देखिए यहाँ पर पूरा इसका जो हेडर है, जो फुटर है, पूरा यहाँ पर अवेलेबल है और मैं कहीं भी किसी भी पेज पर यहाँ पर जा सकती हूँ। तो कहीं ना कहीं हमारी ऑडियंस डाइवर्ट ना हो अगर वो हमारी वेबसाइट ढूंढ रही है, तो इस वजह से हम 404 error page लगाते हैं। तो देखिए ऐसे ही हर पेज का मतलब जो भी अच्छी वेबसाइट है जिसका SEO प्रॉपर हुआ हुआ है उसमें 404 error page जरूर होता है। जैसे कि मैं एग्जाम्पल ले लेती हूँ अमेज़न डॉट कॉम का, ठीक है, स्लैश लगा के अगर मैं कुछ भी एक्स वाई जेड टाइप करती हूँ, जैसे फॉर एग्जाम्पल स्पेलिंग गलत है, तो ऑब्वियसली मुझे इस तरह से एक पेज दिख रहा है, ठीक है। देखिए काफी इंटरेस्टिंग, आप 404 को अपने अकॉर्डिंग कैसे भी कस्टमाइज कर सकते हो। ऐसा जरूरी नहीं है कि आप इसमें सिर्फ 404 ही लिखो या फिर इस तरह से the page you are looking is not there ये लिखो, आप कुछ भी कर सकते हो। जैसे इनके अमेज़न पर पता क्या है, काफी इंटरेस्टिंग होता है इनका कि इनके जब भी 404 पेज पर आप लैंड करते हो ना तो काफी क्यूट डॉग्स की इमेजेस होती हैं और ये ना टाइम टू टाइम चेंज भी होती रहती हैं। जैसे आप देखोगे तो इनका 404 पेज ऐसा है, तो काफी इंटरेस्टिंग इन्होंने बना रखा है और यहीं से ही आप अमेज़न के होम पेज पर जा सकते हो एक ही क्लिक से। ओके, सो हर पेज का, जैसे आप फ्लिपकार्ट का देख लीजिए या फिर कोई भी अच्छी वेबसाइट आप उठा लीजिए, सब पर 404 पेज होता है, क्योंकि ऑब्वियसली वो भी चाहेंगे कि अगर क्लाइंट की गलती से या फिर वो पेज एग्जिस्ट नहीं कर रहा इस वजह से अगर पेज नहीं मिल पाता मेरी ऑडियंस को, तो वो कहाँ लैंड करे, वो लैंड करे 404 पेज पर, जहाँ से वो मेरे होम पेज पर या फिर मेरे अदर पेजेस पर जा सके, ठीक है। तो अब आपको करना क्या है, अगर आपकी कोडिंग में वेबसाइट है तो अपने डेवलपर को आपको बताना है कि मेरी वेबसाइट में 404 पेज एग्जिस्ट नहीं करता। चेक कैसे करेंगे, मैंने आपको बता दिया, अपना डोमेन नेम लिखो, स्लैश करके कुछ भी एक्स वाई जेड पेज का नाम डालो, गलत डालो और देखो कि किस पर आप लैंड कर रहे हो, यानी क्या वो पेज है, क्या 404 अवेलेबल है। अगर 404 अवेलेबल है तो इस तरह से कुछ आ जाएगा या 404 लिखा आ जाएगा या फिर वहाँ पर होम पेज का लिंक आ जाएगा। लेकिन अगर आपकी वेबसाइट पर 404 अवेलेबल नहीं है, तो जैसा अभी हमने एग्जाम्पल देखा कि वहाँ पे सिंपली ब्लैंक पेज आ जाएगा। तो इसीलिए आपको अपने डेवलपर को अपनी रिपोर्ट में देना होगा कि इसमें 404 पेज जो है वो नहीं मिल रहा है, तो आप इसे बनाइए और ऐड कीजिए हमारी वेबसाइट में। लेकिन अगर वर्डप्रेस पर वेबसाइट है तो विद इन सेकेंड हम यहाँ पर 404 पेज लगा लेंगे। चलिए ये तो बात हो गई कि अगर आपकी कोडिंग में वेबसाइट है तो आप क्या करेंगे, कैसे 404 अपने डेवलपर को आप गाइड करेंगे। आप कोई भी अपनी पसंद का टेम्पलेट जो है पेज वहां पर उनको सजेस्ट कर सकते हैं कि इस तरह से दिखना चाहिए। जैसे मैंने आपको अमेजॉन का एग्जाम्पल दिया, वैसे ही आप अपना कस्टमाइज बना सकते हैं। बस ध्यान रखिए कि वहां पर आपका हेडर फुटर आए, उसके अलावा एक होम पेज पर जाने का भी डायरेक्ट बटन हो। अब यहाँ पर वर्डप्रेस की बात करते हैं तो देखिए वर्डप्रेस पर आपकी अगर वेबसाइट होगी उसमें ऑटोमेटिकली बिल्ड होता है 404 error page, तो ऐसा नहीं है तो आपको अलग से लगाने की जरूरत नहीं पड़ती। एग्जाम्पल मैं आपको दे देती हूँ उस वेबसाइट का जो हमारी वर्डप्रेस में बनी हुई है, जैसे कि ये परचम क्लासेस डॉट कॉम ये हमारी वर्डप्रेस में बनी हुई है। मैंने कुछ भी एक्स वाई जेड यहाँ पर टाइप किया, गलत यू आर एल मैंने टाइप किया, तो देखते हैं क्या यहाँ पर पेज आता है। तो देखिए इस तरह से यहाँ पर ये एरर 404 आ रहा है, लेकिन यहाँ पर हेडर फुटर आ रहा है, तो ये ऑटोमेटिकली आपको जो है वर्डप्रेस में ऑटोमेटिकली बिल्ड आपको 404 पेज मिलेगा। ठीक है, सो आई होप थोड़ी सी इंपॉर्टेंस आपको समझ में आई होगी कि 404 की इंपॉर्टेंस क्या होती है। लेकिन अभी मैं आपको सिर्फ ये एक सोल्यूशन बताया है कि अगर मान लीजिए क्लाइंट साइड से एरर आए तो आपको क्या करना है, 404 उसका सोल्यूशन है। लेकिन ब्रोकन लिंक्स हमने बहुत सारे पढ़े थे, तो ब्रोकन लिंक्स में हमने देखा था कि क्लाइंट साइड से भी एरर आ सकता है, मतलब स्पेलिंग मिस्टेक भी वो कर सकते हैं। उसके अलावा हो सकता है कुछ गलतियां हमारी वजह से हुई हों, जैसे हमने परमालिंक किसी का चेंज किया हो तो पहले वाले परमालिंक का हम क्या करेंगे, तो उसके लिए और अलग रीडायरेक्शन होते हैं, जैसे 301, 302, उनकी बात मैं नेक्स्ट वीडियोज में करूंगी। आई होप अभी आपको 404 जो है वो अच्छे से क्लियर हुआ होगा। तो अगर वीडियो से कुछ भी नया सीखा हो तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। साथ ही मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए अगर आपके कोई भी डाउट्स, कोई भी क्वेरीज हैं, मैं एक वीडियो में सारे आपके डाउट सॉल्व कर दूंगी। उसी के साथ ही don't forget to subscribe WsCube Tech. Thank you.